फेंटो लेजर पोस्टीवियर पोलर कैट्रैट की सरजेरी को बेहर सुरक्षित बनाता है पोस्टीवियर पोलर कैट्रैट मोदिया बिनकी पिछली जिल्लियों में सटा रहता है यह पिछली जिल्ली काफी कमजोर होती है या कभी कभी पहले से ही पढ़ी रहती है तो जबी भी हम मोदिया बिन को आपरेशन करते हैं तो पिछली चिल्डी के फटने का डर रहता है कभी-कभी तो यह पहले से ही फटी रहती है तो फिंटो लेजर से जब हम मोदिया बिन की सर्जरी करते हैं पोस्टिरिया पोलर कैटलेट की तो यह काफी सुरक्षिक कबच देता है काफी सुरक्षिक बनाता है इस सर्जरी को क्योंकि सबसे पहले फिंटो लेजर की ओसी की से हमें यहां पता चल जाता है कि मोदिया बिन की जो पिछली चिल्डी है पहले से पती भी है कि नहीं क्योंकि ऐसे इस जिद्धी में हम मोदिया बिंग की सर्जरी के पहले ही सही इंट्राप्लेलेस का चुड़ाओ कर पाते हैं दूसरा फिंटो लेजर मोदिया बिंग को सता सता में विभाजित कर देता है तो जो सता कंजोर भी जिली से सती रहती है उसको हम सबसे बात में निकालते हैं पहले उपर की सता होंको निकालते हैं तो अगर पिछले की सता है वो सुलच्छा के कवच का काम करती है अंक में जो कंजोर कैप्सुल से सटी निसाता है उसको विशेस प्रकार से निकाल दिया जाता है तो ऐसे प्रेंटो लेजर बोदिया बिन की पिछली जिल्ली से सटे हुए खतरनाफ पोसिंडियर पोलर कैट रैक में एक सुरक्षित कवच्च का निर्मान कर इस संजरी को बेहदी सुरक्षित बनाता है प्रेंटो लेजर से जब हम लेंस को बिल्कुल गला देते हैं तो उसके बाद जब हम फेको पतती से उसको निकालने आते हैं इसको पहले से फेटो लेजर से मोदिया मिनको बिवाजित कर दिया गया है इसके बाद पेको की चूशत नली से केवन निकाला गया एनरजी का इस्तिमाल हुआ ही नहीं है अब एफ एल डी एंटी जेट एफ एल डी एंटी जेट वाह परफेक्ट मेरा 6x6 वीजन होगे हैं बिना चस्मागा मेरे मुबाइल पर भी सारे मेसेज्जे आफ दिख रहा है मैरे नजदिक लिए भी कोई चस्मे की जुरुत नई है मोगाईल में मेरे सब कुछ साफ साफ क्लियर दिख रहा है अभी कोई चस्मे की जुरुत नहीं है रजड के लिए हैं कि ड़क्तर भातिक कर्ष्याब कहा मुझे बाहर का चकर लगाना पड़ता मैं यहाँ पर आया मेरा सब कोई परफेक्ट हो गया, कोई परिशानी नहीं हुई, इजीबे में हो गया